मैम अभी मुझे सेंटेंसेस बनाने में प्रॉब्लम आती है, बट मैं english अच्छे से बोलना चाहता हूँ, उसके लिए क्या करूँ? तो गाइज ये वीडियो आप ही के लिए है। phrases का यूज़ करें आप। अगर अभी आप अच्छे से सेंटेंसेस नहीं बना पाते या फिर अभी आप सीख रहे हैं फिर भी आप चाहते हैं कि सामने वाले पर इंप्रेशन बहुत अच्छा पड़े, तो phrases का यूज़ करें। phrases, इडियम्स, एक्सप्रेशंस, ये सब कमाल का काम करेंगे आपके लिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसे phrases दूंगी जो कि आप बहुत ही आराम से यूज़ करेंगे, क्योंकि इन्हें आपको किसी सेंटेंस के अंदर नहीं डालना है, इन्हें आपको एज it is use कर लेना है बाय इटसेल्फ, मतलब जैसे हैं ऐसे ऐसे आपको बोल देना है। स्थिति क्या होगी वो मैं आपको बता दूंगी कि अगर ऐसी स्थिति आए तो आप इसका यूज़ कर लें। जैसे speak ऑफ the devil, इसका मतलब होता है शैतान का नाम लो, शैतान हाजिर। तो जब कभी आपको ये बोलना हो तो इतने का यूज़ कर लें, बाकी बातें हिंदी में कर लें। मेरा कहने का ये मतलब है कि अगर आप day 1 से english बोलना चाहते हैं और आप सोच रहे हैं कि शुरुआत कहाँ से करें, तो phrases से शुरुआत कर सकते हैं। सब कुछ अपनी लैंग्वेज में बोलिए, बट इन phrases को english में बोल लीजिए, इंप्रेशन भी अच्छा पड़ेगा, साथ ही साथ आपकी लैंग्वेज बहुत ही इंप्रेसिव लगेगी और आप धीरे धीरे करके बहुत ही जल्दी फ्लुएंट स्पीकर बन जाएंगे। Hey guys, this is Kanchan, you are watching me on English Connection. Guys, phrases मैंने इतने ही नहीं, मैंने बहुत सारे phrases दिए हैं, सबकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उन्हें आप ज़रूर से देख लेना इस वीडियो को देखने के बाद। अगर आपको सेंटेंसेस बनाने में प्रॉब्लम आती हो तो टेंस वाले वीडियो ज़रूर देख लें, एक घंटे में 12 के 12 टेंसेस बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे, 100% कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा। तो गाइस सबसे पहला phrase है आज का हमारा, जो कि मैंने कहा speak ऑफ the devil. तो speak या फिर टॉक, आप दोनों में से किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर इसे पूरा phrase अगर मैं बोलूं, जैसे कि हम कहते हैं कि शैतान का नाम लो और शैतान हाजिर, तो सिर्फ speak ऑफ the devil भी आप बोल सकते हैं या फिर साथ में उसमें जोड़ सकते हैं and in he walks. Clear? इसे यूज़ कैसे करना है? Where is Rohan, hasn't he come yet? Rohan कहाँ है, क्या अभी तक आया नहीं? तो बी कहता है here he comes, तब से रोहन सामने से आ जाता है। क्या कहता है वो? ये लो रोहन आ गया। Well talk of the devil and in he walks, शैतान का नाम लो, शैतान हाजिर। तो आप इन सेंटेंसेस को हिंदी में बोल दीजिए, ये लो आ गया, speak ऑफ the devil. इतने में आपने कर लिया, हिंदी भी बोल ली, english भी बोल लिया और इंप्रेशन भी अच्छा पड़ गया। अब देखिए अगला example, hey everyone, sorry I am late. Hi everyone, माफ करना मुझे देर हो गई। Well speak of the devil, we were just talking about you. Well शैतान का नाम लो, शैतान हाजिर, अभी हम तुम्हारे ही बारे में बात कर रहे थे। क्लियर? तो अगला है we'll cross that bridge when we come to it. ये आप रट लीजिए, इसका मतलब है जब होगा तब देखेंगे, मतलब अभी से क्या टेंशन लेना। कभी कभी होता है कि अभी से आप डिस्कशन कर रहे होते हैं कि ऐसा हो जाएगा तो कैसे होगा, तो क्या कह सकते हैं आप ऐसे में, we'll cross that bridge when we come to it. देखिए example, I don't know how we'll pay the bills if I quit my job.
कोई बंदा है जो कि अपनी जॉब क्विट करने जा रहा है लेकिन परेशान है कि हम कैसे अपने बिल्स पे करेंगे अगर मैंने क्विट कर दिया जॉब। तो मान लीजिए उसकी वाइफ कहती है we'll cross that bridge when we come to it, जब होगा देखा जाएगा, अभी से टेंशन मत लो। Guys अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हर दिन आपके फ़ोन पर घंटी बजे और आपको बताए कि नई वीडियो आ गई है। जल्दी से देखो और फ्लुएंट स्पीकर बनो बहुत जल्द। मेरा ऐप भी है English Connection नाम से, प्ले स्टोर पर जाएं और इंस्टॉल करें और वहाँ भी कुछ नया सीखें डेली। अगला है सो फार सो गुड, बहुत ही अमेजिंग है। इसका मतलब क्या होता है, अभी तक सब अच्छा चल रहा है। तो कोई भी आपसे कोई स्टेटस पूछता है आपके बिजनेस का या फिर कोई भी प्रोजेक्ट चल रहा है उसका, तो आप ये जवाब दे सकते हैं। देखिए क्वेश्चन है how is your work going, तुम्हारा काम कैसा चल रहा है, आप जवाब दे सकते हैं सो फार सो गुड। ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना बोल दिया, इसका मतलब हो गया अभी तक सब अच्छा चल रहा है। How is the project going, so far so good, बहुत ही अच्छा है। इसे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा एक एग्जाम्पल के साथ कि कभी किसी ने आपसे कुछ ऐसा पूछा हो तो आपने उसको ऐसा जवाब दिया हो, ना दिया हो तो आगे से दीजिएगा। Next is it's not rocket science. इसका मतलब होता है ये कोई मुश्किल काम नहीं है, मतलब ये कोई कठिन काम नहीं है, मतलब ये आसान है। तो जब भी कोई किसी चीज़ को लेकर परेशान हो रहा हो तो आप बोल सकते हैं अरे ये मुश्किल काम नहीं है, it's not rocket science. Clear? It's not rocket science आपको यूज़ करना है। देखिए I am not good at online stuff and I have to take Zoom classes now. मैं ऑनलाइन चीज़ों में अच्छी नहीं हूँ, अच्छे से नहीं कर पाती और मुझे अब जूम क्लासेस लेने हैं, what do I do, मैं क्या करूँ? तो आप कहते हो अरे इतना मुश्किल नहीं है, इतना क्यों परेशान हो रहे हो। So oh come on, it's not rocket science, it's not rocket science मतलब it's not tough, you can do it. Clear? Next is easy does it. ये phrase बहुत अच्छा है। ईजी डज it का मतलब होता है धीरे करो, ठीक, जैसे स्लो डाउन, या फिर तब भी आप इसे यूज़ करते हैं जब आप कह रहे हैं आराम से, काम डाउन, ठीक है, calm down, there must be an L, calm down मतलब कोई बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहा है तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, कोई बहुत ही स्पीड से कोई चीज़ कर रहा है तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। दोनों एग्जाम्पल्स है मेरे पास। Should I drive faster, कोई ऑलरेडी फास्ट चला रहा है, कहता है should I drive faster, क्या मैं और तेज़ चलाऊँ, तो आप कहते हो नो, ईजी डज it, धीरे करो, ठीक है। How come you haven't completed it, मान लीजिए ऑफिस में आपके बॉस हैं या फिर मान लीजिए आपसे कोई एक पद ऊपर है, तो कहता है how come you haven't completed it, तुमने इसे कंप्लीट क्यों नहीं किया। तो दूसरा बंदा कहता है easy does it Rohan, it's not her fault that the power went off. यहाँ सिचुएशन ये है कि वो जो बंदा एक लड़की को डांट रहा है, एम्प्लॉय को डांट रहा है, तो दूसरा जो कि उससे बोल सकता है आराम से, तो वो कहता है easy does it Rohan, Rohan आराम से, काम डाउन, ठीक है, उसकी गलती नहीं है कि लाइट नहीं थी जिस वजह से वो कंप्लीट नहीं कर पाई। समझ गए आप? तो सिचुएशन आप समझ जाएंगे तो बहुत ही आराम से यूज़ कर लेंगे। You can say that again, इसका मतलब होता है बिल्कुल सही कहा तुमने। तो अगर हम इसे वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेट करें तो इसका मतलब हो गया कि तुम ये दोबारा कह सकते हो।
ओवरऑल इसका मतलब ये है, जो हम इसे जिस सेंस में यूज़ करते हैं, बिल्कुल सही कहा तुमने, मतलब जो तुम कह रहे हो उससे मैं 100% अग्री करती हूँ, ठीक। तो देखिए I agree completely, इसका ये मतलब है। It sure is hot today, आज बहुत गर्मी है, पक्का है ये कि आज बहुत गर्मी है। तो बी कहता है you can say that again, मतलब कि मैं तुमसे बिल्कुल सहमत हूँ, बिल्कुल सही कहा तुमने। देखिए she is the most boring person I have ever met, आज तक मैं जितने लोगों से मिला हूँ ये सबसे बोरिंग है। तो बी कहता है you can say that again, मतलब तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, I completely agree. Next is time flies और time flies when you are having fun. अगर वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेट करें तो मतलब क्या है, जब आप आनंद उठा रहे हैं, मतलब आप खुश हैं, तो समय कितनी जल्दी बीत जाता है। तो ये सेंटेंस तो आप अक्सर ही बोलते होंगे हिंदी में, समय कब बीत जाता है पता ही नहीं चलता। Time flies when you are having fun. Wow, it's midnight already, रात हो गई, आधी रात हो गई। I feel like we just got here, ऐसा लगता है हम अभी यहाँ आए हैं। तो बी कहता है time flies when you are having fun, ठीक। तो जब भी समय का ऐसा जिक्र हो कि भाई समय कब बीत गया पता ही नहीं चला, समय कितनी जल्दी बीतता है, तो आप ये सेंटेंस, ये phrase बोल सकते हैं। क्लियर। आगे है नो पेन नो गेन, आपने सुनी रखा होगा, इसका मतलब यही है कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है। तो अगर कोई बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा है कि नहीं अब मैं इसे नहीं कर सकता, तो वहाँ पर ये लाइन आप बोल सकते हैं। देखिए ए कहता है, मान लीजिए प्लेयर है, I can do any more pushups, मैं और पुशअप्स नहीं कर सकता, my muscles hurt, दर्द हो रहा है मेरी मसल्स में। तो बी मान लीजिए कोच है, वो कहता है नो पेन नो गेन, ठीक। तो कुछ पाने के लिए कुछ होना पड़ता है, लगे रहो, कोशिश करते रहो, होगा। आगे है hang in there. Hang in there का मतलब होता है धैर्य रखो, be patient, things will work out. तो जब भी कोई बहुत ही स्ट्रेस्ड आउट है या फिर किसी भी तरीके की परेशानी में है और आप उससे कहना चाहते हैं have patience और बी पेशेंट, तो आप बोल सकते हैं हैंग इन there. Impressive लगेगा, राइट? तो आपको मैंने दो सेंटेंस वो भी दिए, साथ में ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। I know you are worried, मुझे पता है कि तुम चिंतित हो, but hang in there, that means धैर्य रखो, the doctor will call soon, doctor जल्द ही बुलाएगा। अब देखिए इसमें क्या है कि मान लीजिए पेशेंट है हॉस्पिटल में और अंदर डॉक्टर्स के साथ है वो, आप बाहर हैं, तो आपको कोई समझाते हुए ये बोल सकता है। यहाँ देखिए ये कहता है I will never find a job, बहुत ही परेशान हो गया कि मुझे जॉब कभी नहीं मिलेगी। तो बी कहता है look just hang on in there, I am sure you will get something soon, बहुत जल्दी कुछ मिल जाएगा, मुझे पक्का विश्वास है, बस तुम धैर्य रखो। तो यहाँ देखिए हमने बोला हैंग ऑन इन there, तो जब हम हैंग ऑन इन यूज़ कर लेते हैं तो ये थोड़ा सा इनफॉर्मल हो जाता है, ये कह सकते हैं, ठीक। तो ये वाला इनफॉर्मल वे में अगर आप बात कर रहे हैं तो यूज़ करें ऑन के साथ। Next is pull yourself together, इसका मतलब होता है अपने आप को संभालो। जब कोई परेशान हो तो आप ऐसे ही बोलते हैं ना, अपने आप को संभालो, तो वहाँ पर बोलिए पुल योरसेल्फ टुगेदर। देखिए जस्ट पुल योरसेल्फ टुगेदर, अपने आप को संभालो, there is no point crying about it.
अब कोई चीज़ हो गई तो हो गई, अब उस पर रोने से कोई फ़ायदा नहीं है, अपने आप को संभालो, पुल योरसेल्फ टुगेदर। यहाँ देखिए, I know you are upset, मैं जानती हूँ, मैं समझ सकती हूँ कि तुम अपसेट हो, but this is the time, यही वो समय है, come on pull yourself together, अपने आप को संभालो। समझ गए आप किसे कैसे यूज़ करना है। तो गाइज इस तरीके से आपके सामने जब भी सिचुएशंस हों, सब कुछ हिंदी में बोल लें, फिर इन्हें आप english में बोल लें और इंप्रेशन जमाएं और ख़ुद कॉन्फिडेंस के साथ बोलें। गाइज वीडियो पसंद आई हो तो जल्दी से इसको शेयर कर दीजिए पहले सभी के साथ। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दे, क्या चीज़ आपको नई लगी वो कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।